कार्तिक मास की त्रेयो दर्शी के बाद से कुछ चीज़ें हैं जो बदल जाती हैं। हमारी परंपरा में एक विज्ञान बनाया गया था कि हमें कैसे रहना चाहिए। तो दिवाली के महत्व को काफी हद तक नजर अंदास कर दिया गया है। यसे वापस लाने का समय आ गया है ताकि आपकी उर्जाएं गिर ना जाएं और आप उन सभी अशुब शक्तियों के शिकार न बन जाएं जो हमेशा हम पर काम करती रहती हैं। ये दिवाली का समय है। इसका क्या महत्व है। ये वो त्यओहर है जो हमेशा चंद्र कैलंडर में कारतिक मास के तेरह वे दिन आता है और इसे त्रेयो दशी कहते हैं। कारतिक मास के तेरह वे दिन त्यओहर होता है। परंपरा में इसका विज्ञान ये है कि इस दिन सभी पूजा करते हैं दिपावली के दिन ये परंपरा है कि सभी धनवंतरी की पूजा करते हैं जो कि हमारी सेहत और खुशाली के लिए समर्पिते ग्रेवता हैं आज धनवंतरी शब्दकार्थ काफी हद तक डॉक्टर हो गया है धनवंतरी या धनवंतरी देवता आईरुवेद के स्त्रोत माने जाते हैं आईरुवेद लंबे और सेहत मन्द जीवन का विज्ञान है खैर, यहां बहुत सारे उत्तरभारतिय लोग हैं पता नहीं उन्होंने यह कब कर दिया क्योंकि इस भाषा की प्रकृतिय ही ऐसे है उत्तरभारत में ज्यादतर लोग हिंदी भाषा बोलते हैं और वो आखरी शब्द को कार देते हैं अगर आप कहें ध्यान लिंगम तो वो कहेंगे ध्यान लिंग अगर आप कहें शिवा तो वो बोलेंगे शिव अगर आप कहें रामा तो वो कहेंगे राम इस भाशा की ये आदत है हमेशा अखरी शब्द काट दिया जाता है लगभग हर शब्द का कुछ इस तरह तो किसी ने धनवंत्री और त्रेवदशी शब्दों को काटा और बना दिया धन ते रह जो चीज सेहत की थी वो धन की बन गए धन यानी पैसा अब सब सोचते हैं दीपावली पैसे से जुड़िये ये बात सेहत की क्यों है क्योंकि हम मेंसे जो लोग उत्री गोलार्द में रहते हैं उनके लिए कार्टिक मास की त्रेवदशी से कुछ चीजें बदल जाती हैं चीजें बदलती हैं कुछ ऐसे कि जीवन धीमा होता चला जाता है तो सर्दियों के महीने के दौरान आपको अपने साथ क्या करना चाहिए आपको कब उठना चाहिए आपको क्या खाना चाहिए आपके खाने की आदतें कैसे बदलनी चाहिए आपके योग अभ्यास कैसे बदलने चाहिए सब के लिए हमारी परंपरा में एक विज्ञान बनाया गया था कि हमारा रहन सहन कैसा होना चाहिए ताकि सर्दियों के महीनों से हम गुजर पाएं बिना बीमार पड़े, बिना निराश हुए और बिना जीवन में संतुलन और उद्देश शिक होए ऐसा कैसे करना है इसका एक पूरा का पूरा विज्ञान था दिये जलाना और पटाखे फोड़ना भी उन्हीं चीजों में से एक था ताकि आपकी उरजाएं गिरने न लग जाएं वंश के स्तर पर एक आयाम होता है हमारे अंदर विकास के प्रक्रिया से जोड़ी यादें होती है जो सोचती है कि जैसे ही सर्दी के महिने आते हैं चाए मौसम वाकई ठंडा हो या ग्लोबल वार्मिंग की वज़े से गर्मी बनी रहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बदलाव तो होते ही हैं धर्ती और सूरज के बीच की दूरी और धर्ती और सूरज के बीच की स्तिती बदल जाती है इस वज़े से धर्ती पर जीवन धीमा होता जाता है अगर आप एक भालू होते मेरा मानना है कुछ समय पहले आप थे तो आप एक लंबी नीन में होते तो शरीर में लंबी नीन में जाने की एक टेंडेंसी या प्रव्रत्ती होती है अगर आप को यह न पता हो तो इन दिनों बीच अंकुरित नहीं होते भारत में इस मौसम से लेकर 14 जनवरी तक कोई किसान बीच नहीं बोता क्योंकि बीच पूरी तरह से अंकुरित नहीं होगा या उतनी तेजी से अंकुरित नहीं होगा जितना दूसरे मौसमों में होता है उत्री गुलार्द में हर चीज पूरा जीवन ही धीमा हो जाता है क्योंकि जीवन धीमा होने जा रहा है इसलिए हम अपने आसपास और जादा उर्जावान चीज़ें करने की तैयारी करते हैं ताकि हम खुद धीमेना हो जाएं और इसका हिस्सा न बन जाएं एक तरह से हम अपने विकास की प्रक्रिया पर डटे रहना जाते हैं हां, अगर हम कोई और प्राणी होते तो हम कहीं दुबक कर सो जाते हैं पर अब हम इंसान बन गए हैं हमने अपने शरीर की सीमाओं को पार कर लिया है मैं बहुत जादा ही चीज़ें मान कर चल रहा हूँ क्या माना जाता है कि आप अपने शरीर की टेंडेंसी से उपर उठ चुके हैं तो इनसे उपर उठने के लिए कई गत्विदियां बनाई गई हैं ताकि आप एक वैसे हाइबरनेशन जैसी हालत में न चले जाएं शारिरिक सुस्ती, मान सिक्सतर पर थोड़ा सा डिप्रेशन ऐसे सभी के साथ आसानी से हो सकता है क्योंकि मौसम ही ऐसा होता है ठंडे देशों में निश्चतरूप से लोग इसका अनभव करते हैं हाँ या नहीं क्योंकि आपके भीतर चीजें धीमी हो गई है उत्री गोलार्द में सिर्फ आप ही नहीं सब कुछ धीमा हो जाता है क्योंकि सूर्य के साथ हमारा संबंध बदल जाता है जो कि हमारी जीवन का बेसिक सोर्स है इस धर्ती पर उर्जा का बेसिक सोर्स सूर्य है इसलिए नहीं कि आपने सोलर पैनल बना लिया है सूर्य हमेशा से रहा है अब क्योंकि उत्री गोलार्द और सूर्य का संबंध बदल गया है यानि आप सूरे से दूर हो गए हैं, इसलिए इस महीने से धीमा बना जाता है इस चंद्रमाह के तेरवें दिन से ऐसा होता है, जिसे कार्थिक त्रेयोधशी कहते हैं तो इसकी भरपाई के लिए भारत में तरह तरह के काम किये जाते हैं इस महीने के बाद से आम तोर पर परंपरा के हिसाब से इसमें पुरुष और महिलाएं अपने काम आपस में बदल लेते हैं एक्जांपल के लिए ये महिलाओं के लिए रोजाना का काम है अब नहीं रहा पर भारतिय गाओं में अब भी ऐसा होता है कि सुबह सबसे पहले वो अपने घर के बाहर सफाई करती है और कुछ जमेंटरी वाले आकार बनाती है ये जमेंटरी आज महिलाएं सिर्फ एक ही डिजाइन जानती है अफसोस है वो एक ही चीज बना देती है या इसे रंगवा देती है या एक खाके से उसे बना देती है नहीं तो उन्हें चावल के आटे से रंगोली बनानी होती है और हर रोज सोमवार, मंगलवार और ऐसे हफते के हर दिन उन्हें एक विशेश डिजाइन बनानी होती है जिससे हमारे घर में एक विशे शूर्जा कर्शित हो अगर आज पूनिमा है तो एक तरह की डिजाइन अगर अमावस्या हो तो अलग डिजाइन तो 28 पाटर्ण हुआ करते थे और लोग जानते थे कि किस दिन क्या बनाना है तो इन महिनों में रंगूलियां बनाने का काम पूरुशों का हो जाता है और ये एक लोता ऐसा महिना है जब पूरुशों को सुबह सड़क पर गाना गाते हुए जाना होता है सुबह सुबह उन्हें सड़कों पर गाना गाते हुए निकलना होता है आज भी बहुत कम लोग ऐसा करते हैं, भारत के गाउं में कुछ हट तक और शहरों में फिर से, ये चलन फिर से शुरू हो रहा है आज हमारे शहर बहुत बड़े हो गए हैं, वरना अगर आप किसी गाउं में रहते, तो महां रहने वाले हर इनसान को अपने सिस्टम में ढोल और संगीत की स्टाल की जरूरत होती है, ताकि वे हाइबरनेट न करने लगें, ताकि उनका सिस्टम धीमा न हो जाए, तो दीपावली इसी लिए होती है, शायद आप रोशनी न देख पाएं, इसलिए पटाखे जलाए जाते हैं, ताकि आप जाग ज जाएं, सुबह साड़े चार बजे लोग पूरे कजबे में पटाखे फोडने शुरू कर देते हैं, जिससे लोग जाग जाएं, और सभी जीवन्त हो जाएं, क्योंकि सर्दियों के महीने में ये ज़रूरी होता है, कि आप सूरज से पहले उड़ जाए, सूरज की पहली किर लोग ये कमिट्मेंट लेते हैं, इसलिए सभी सूरज से पहले बाहर आ जाते हैं, थाकि सूरज की पहली किरण उनके उपर पड़े, ना कि जमीन पर, तो इस तेवहार के महत्यों को काफी हद तक नजर अंदाज कर दिया गया है, पर फिर भी लोग थोड़ा बहुत गार है और कुछ पठा के फोड रहे हैं, इसे वापस लाने का समय आ गया है, विशेश रूप से अगर ठंडे मौसम में हम इन में से कुछ चीज़ें शुरू कर पाएं, तो बहुत बढ़िया होगा, क्योंकि दीवाली कोई धार्मिक तेवहार नहीं है, ये तेवहार इस धर्ती प अगर आपका शरीर थोड़ा धीमा हो गया, तो आपको कई ऐसी बीमारियां हो सकती हैं, जो कि तब नहीं होगी जब आपका शरीर जीवन्त और उर्जावान होगा, अगर ये शरीर जीवन्त और उर्जावान है, तो अभी आपके अंदर चाहे 1000 एंफेक्शन हों, पर आप धन्वंतरी, सेहत और खुशहाली के विज्ञान से जुड़ा है कि हमें अपने सिस्टम को जीवन्त रखना चाहिए 14 जन्वरी तक सब कुछ उर्जावान रखा जाना चाहिए इसलिए आप संगीत और दियों की रोशनी का इस्तेमाल करते हैं आपको हर तरह की चीजों की जरूरत पढ़ती है अपने वातावरों को जीवित रखने के लिए ताकि आपकी उर्जाए नीचे न गिर जाए और नहीं आप अलग-अलग अशुब शक्तियों का शिकार बनें जिनका हमेशा हम पर असर पढ़ता रहता है बस कुछ लोग उनके उपर रहते हैं और कुछ उनमें डूब जाते हैं तो यही है दिपावली का महत्व तो यह धनवंत्री की त्रेवदशी है तो यही है दो यही है